सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल टेक्नोनेट विनोत को सामने बैल आइकन को जरूर दवाईए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग लेकर एक इंपोर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं इंपोर्टेंट जानकारी लेकर हैं जो कि ITI के लिए भी इंपोर्टेंट है जिन बच्चों का अभी तक हाल टिकर जनरेट नहीं हुआ है वो क्यों नहीं हुआ है तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा कि अभी तक जिन बच्चों का हाल टिकर चेंगे नहीं हुआ है क्या क्या रिजन हो सकते हैं तो चलिए शुरू करता है तो दोस्तों ये देखिए एक mail आया है डिजीटी की तरफ से हमें आज साम के करीब 6 वजे के यास्पार डिजीटी की तरफ से एक mail रिशीव हुआ है उसमें फिर से एक portal को open किया गया है trainee verification के लिए trainee approval के लिए और halt ticket eligibility creation के लिए तो दोस्तों यहाँ पे इस mail में ये भी बताया गया है कि AI WT 2022 जो अगस्त 2022 में परिक्षा होने वाली है उसके halt ticket practical के halt ticket already complete हो चुके है, halt ticket already generate किये जा चुके है जो भी exam relative जो भी exam related activities थी वो सारी NCVT-MIS पर complete हो चुकी है और practical के halt ticket जारी कर दिये गया है अगर किसी को नहीं पता है तो यह जान ले कि halt ticket जो भी है, बच्चों के practical के halt ticket जारी हो चुके है, वो अपने NCVT-MIS portal को open करके बच्चों के halt ticket को download कर सकता है या फिर बच्चे अपने profile से भी halt ticket को download कर सकता है अब देखिए second line में ये क्या कह रहा है कि still some states are requesting for eligibility creation कुछ state और ITI वालों ने complain किया था कि उनके बच्चों का halt ticket eligibility के लिए जो है time जो बढ़ाया गया था या time दिया गया था उस time period में जो है उनका छूट गया है या माली जो उन्होंने eligibility create तो कर दिया है approval नहीं किया है तो उसके लिए जो है काफी request आई थी state की तरफ से भी गई थी private ITI वालों की तरफ से भी गई होंगी तो उसके लिए और ये ये कह रहा है कि भाई जो भी ये अपने समय से time अपने work को complete नहीं कर रहा है चाहे ITI वाले हों तो ये बच्चों के साथ खिलवाड कर रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए जो भी time period मिले उस time period के अंदर जो भी trainee से related activity जो भी complete करनी होती है चाहे उनके परिख्छा से related चाहे admission से related तो उसको time to time complete कर लेना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर देखे थर्ड लाइन में वी आर ओपनिंग NCVT MIS portal for trainee verification trainee approval eligibility creation for two days up to 23rd July 2022 1 p.m. ठीक है दो पर एक बजे थक तेज तारिक को तो यहाँ पर यह कर रहा है कि तो जो complaint received थे उसके regarding इन्होंने meeting की उसके बाद यह decide हुआ कि फिर से NCVT MIS portal को open किया जा रहा है किसके लिए trainee verification अगर किसी बच्चे का trainee verification अभी तक नहीं हो पाया trainee verification के लिए अगर trainee verification complete हो गया है तो अप्रूब trainee approval के लिए और हाल ticket eligibility creation के लिए अगर किसी ने हाल ticket eligibility create ही नहीं किया है तो create कर सकता अगर जिसने create कर दिये वह approve कर सकता है और इसके लिए दो दिन का समय दिया जा रहा है जैसे आज 21 तारीक है तो 22 और 23 तेज़ तारीक को दो पर एक बज़े तक का समय दिया गया है एक बज़े तक अगर आप ये सारी activity complete कर लेते हैं तब तो बच्चों का हाल ticket generate होगा नहीं तो उन बच्चों पे कोई भी सुर्वाई नहीं होगी दुबारा से क्योंकि आप लोग को पता है कि practical के exam एक तारीक से start हो रहे हैं अब यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे यह कह रहा है कि 6000 जो बच्चे हैं इन्होंने profile verification के लिए request डाली हुई थी हाल ticket before हाल ticket वाले कि उनका trainee data तो अप्रूब हो गया था लेकिन उनमें कोई त्रूटी थी तो उन्होंने request डाली थी अपने ITI पे त्रूब trainee verification week 4 हाल ticket eligibility वाले में ठीक है ना तो उसमें क्या हुआ है कि बच्चों ने तो request डाल दी है लेकिन उन्होंने आई टी आई को नहीं बताया कि सर हमने जिस भी ITI में वो पढ़ते हैं उन बच्चों को उन आई टी आ को उन्होंने यह जानकारी नहीं दिये कि सर हमने request डाली हुई है कि हमारा यह इस चीज में तुरूटी था हमने request डाली है उसको approve करना है तो इसलिए कई कई private ITI जा government ITI को यह पता नहीं चल पाता है कि किस बच्चे ने request डाली है किस बच्चे ने नहीं डाली है अगर कोई भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है और ITI में admission लिया हुआ है उसने इस तरह की request डाली है किसी भी तुरूटी से related तो अपने ITI पर जल से जल संपर करें क्योंकि इस तरह के 6000 बच्चे pending में पड़े हुआ है अगर ITI उस डाटा को approve नहीं करता है तो already expire हो जाएगा और आपका जो भी correction के लिए आपने request डाला होगा वो आपका correction नहीं हो पाएगा और आपका हाल टिकट पुराने ही नाम से generate हो जाएगा तूटी के साथ ही generate हो जाएगा तो इसको जल से जल अपने ITI पे संपर करके इसको approve करा लें जिससे कि आपका data संसोधन हो जाए और हाल टिकट generate होने से पहले आपका जो भी तूटी पुर्ण data हो संसोधित हो जाए ठीक है और उसके बाद यहां पर साथ साथ लिखा है कि ITI के दोरा जो भी ग्रिवेंस पड़ा हुआ है प्राइवेट आइटी पर अगर बच्चा नहीं संपर करता है या प्राइवेट आइटी अपने इंड से भी चेक कर सकते हैं कि किसी बच्चे का उनके हाँ request नहीं ना आया है तो उस बच्चे को contact करके उसके document मंगा के उसको verify कर सकते हैं तो यह जो facility दी गई है यह कल तक के लिए दी गई है कल के बाद जो है वहां से data को automatic reject कर दिया जाएगा और गलत जो भी तुटिपून data है उसके साथ ही hardicate को generate कर दिया जाएगा उन बच्चों का तो आज 21 तारीक ह ITI वालों को यह समय दिया गया है कि जो भी उनके अग्रेवेंस आया हुआ है जो भी request आई है उनको open करके approve कर दें नहीं तो कल परसों में यह automatic reject हो जाएगा और प्राने नाम से hardicate को generate कर दिया जाएगा तो यह दोस्तों एक important जानकारी थी